लोकसभा चुनाव को लेकर अब विभिन पार्टियों के नेताओं ने ग्रामीन दौरे तेज कर दिये हैं इसी करी में जेजेपी के भिवानी महिंद्रगर लोकसभा उम्मीद्वार राव बहादुर्स ने नागल चौदरी विधान सभाक्षेत्र के अनेक गावों का दौरा क जनसभाओं को संबोधित किया इस मौके पर राव बहादुर्स का ग्रामीनो द्वारा फूल मालाओं से स्वागत किया गया और ग्रामीनो द्वारा उन्हें विश्वास दिया गया की आने वाले चुनाव में उन्हें पूरा समर्थन देंगे इस मौके पर राव बहादुर अब से पहले दादरी और भिवानिक शेत्र का भी दौरा किया। पुराना क्शेत्र है यहां से राओ बहादूर सिंग इने लोकी टिकट पर विधायक चुनकर आये थे और इस क्शेत्र से विधायक रह चुके हैं। तुरंत उस गाम में जाकर के जिस प्रकार से एक मिन्ट में लोगों की सला लेकर के गोसित करने का काम किया। जब लोग मुझे टिकट दिवाएंगे और देने वाड़ा जब गाम में टिकट देगा गाहों की सला लेकर के देगा तो इस बात को तो आपको पता है कितना मानसमान आपका हो रहा है। परकि फसल कटाई का टाइम है। इस वक्ते जमीदार अपने खेत में। लेकिन जब बादूर सिंग या आजे सिंग चोटाला या जजीपी पार्टी की कोई बात सूनता है। तो तुरंत घर चोड़ करके और अपने चोपाल में या मंदर में आकर के आपका स्वागत करने का काम करता है। मैं जहां तक समझता हून कि एक के ऊट के मूँं में जीरा गेरने की बात है। मैं समझता हूँ कि यह मुश्कल से 200 भी पार नहीं कर पाएंगे और कहीं कहीं हमारी जैसी चेतरिय पार्टियों का सायोग लेकर के चाहिए वह इंडिया गठ बंदन हो और चाहिए आपकी बीजीपी पार्टियों इनको अमारा समर्थन लेना प्रेगार जिस प्रकार से हरिया नप्रदेश्मे